हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज बनाएंगे हम बहुत ही स्वादिष्ट डेजर्ट जो कि बनता है ब्रेड से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। मैंने लिए थे चार पीस ब्रेड के और इस तरीके से मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। एक ब्रेड का बने हैं चार पीस, तो इस तरीके से मैंने ब्रेड को कट कर लिया है। तो चलिए इसको अभी रहने देते हैं और देख लेते हैं आगे क्या करना है मैं अब। तो सबसे पहले मैंने ले लिए यहाँ पे एक कढ़ाई और गैस कर लेते हैं ऑन। और अब डाल रही हूँ मैं इसमें एक कप ऑयल। अब डाल रही हूँ मैं एक चम्मच भरकर घी और इसको अब थोड़ा सा गर्म होने देंगे। घी मैंने इसलिए डाला है क्योंकि घी से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं खाली ऑयल के जगह, और या फिर इस तरीके से आप दोनों भी डाल सकते हैं। तेल गर्म हो गया है और अब हम इन ब्रेड्स को फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से हम ब्रेड के पीसेस डाल देंगे ऑयल में और इसको हम फ्राई कर लेंगे। ब्रेड को हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस इतना ही हमको ब्रेड को फ्राई करना है। अगर हम ज़्यादा डार्क ब्राउन कर देंगे तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा, तो बस इतना ही हमको फ्राई करना है। और इसी तरीके से हम बाकी के जितने भी ब्रेड स्लाइसेस है उनको भी हम फ्राई कर लेंगे। बस ध्यान रहे कि हमको उसको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा ब्राउन ही करना है। तो इस तरीके से मैंने सारे के सारे ब्रेड स्लाइसेस को फ्राई कर दिए हैं। तो चलिए ब्रेड के सारे स्लाइसेस हो गए हैं फ्राई, गैस को करते हैं अब ऑफ। तो चलिए कढ़ाई को कर लिया मैंने साफ़ और गैस को फिर से ऑन कर देते हैं।
यहाँ पे मैंने लिया है आधा kilo full cream Mother Dairy का दूध। इसको मैंने एक बार बॉईल कर लिया था और इसको डाल देंगे कढ़ाई में। और ये थोड़ा सा दूध मैंने अलग से लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ कस्टर्ड पाउडर। ये दो चम्मच मैं कस्टर्ड पाउडर डाल रही हूँ। मैंने ये वनीला फ्लेवर वाला कस्टर्ड पाउडर लिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये ठंडा दूध है, गर्म दूध में हमें कस्टर्ड पाउडर नहीं मिलाना है, वरना क्या होगा कि उसमें लम्स बन जाएंगे। तो चलिए पहले दूध में चीनी डाल लेते हैं। तो मैं डाल रही हूँ यहाँ पे चार चम्मच चीनी। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा चीनी डाल सकते हैं। और इसको अब अच्छे से मिला लेंगे।
तो चलिए दूध में चीनी घुल गई अच्छे से और अब डालेंगे इसमें ये कस्टर्ड वाला दूध। तो इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे दूध को और फिर कस्टर्ड वाला दूध हम डालते रहेंगे। अगर हम इस तरीके से दूध डालेंगे कंटिन्यू चलाते हुए तो हमारा कस्टर्ड पाउडर नीचे नहीं लगेगा। इसमें मैं डाल रही हूँ अब ये एक हल्की सी कुटी हुई हरी इलायची और आप चाहें तो इसमें इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर इस तरीके से एक हरी इलायची भी डाल सकते हैं। और ना चाहें तो नहीं भी डाल सकते हैं, क्योंकि जो कस्टर्ड लिया था वो वनीला फ्लेवर का था तो उसमें पहले से ही वनीला का फ्लेवर आ गया है, बट मुझे इलायची का फ्लेवर भी बहुत पसंद है, इसलिए मैंने इलायची भी डाली है। तो चलिए दूध भी अब अच्छे से थिक हो गया है और बॉईल हो गया है तो गैस करते हैं अब ऑफ़। दूध को निकाल लेते हैं अब एक बोल में। दूध को हमें सिर्फ चार पाँच मिनट के लिए ही बॉईल करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है। तो चलिए दूध निकाल लिया है मैंने इस बोल में। तो चलिए अब डाल देते हैं ब्रेड के स्लाइसेस को दूध में। तो इस तरीके से हम सारे के सारे ब्रेड स्लाइसेस को डाल देंगे दूध में। और जो इलायची की और वनीला की फ्लेवर की जो खुशबू आ रही है ना, ओए होए होए होए, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो पहले इसको इस तरीके से हम डाल देते हैं इसमें, उसके बाद इसको हम चट करते हैं। <laughs> थोड़ा सा पहले सजाना पड़ेगा ना, तभी तो अच्छा लगेगा। यकीन मानिए ये डेजर्ट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और बहुत ही जल्दी बन जाता है। ब्रेड तो सभी के घर में रखे होते हैं, तो आपका जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इस तरीके से ब्रेड के डेजर्ट को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने लिए यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स, ये मैंने बादाम और पिस्ते को काट कर रख दिया था, तो इस तरीके से कर लेंगे अब थोड़ा सा गार्निश। तो चलिए हमने जो है ड्राई फ्रूट से भी इसको थोड़ा सा गार्निश कर दिया है, तो ये थोड़ा सा सज धज गया है। तो ये देखिए ये डेजर्ट हमारा कम्प्लीटली अब बन चुका है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। तो चलिए इसको थोड़ा सा टेस्ट किया जाए। तो एक पीस निकाल लेती हूँ मैं एक कटोरी में, मुँह से तो अभी से ही पानी आ रहा है। तो ये देखिए वाह, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए इसको ट्राई करते हैं। हम्म, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आप भी इस ब्रेड डेजर्ट को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तब तक के लिए टाटा, बाय बाय। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।